नमस्कार मित्रों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel GK help with JRB पर हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे राजस्थान पुलिस एग्जाम के लिए राजस्थान सामान्य ज्ञान के मोस्ट इंपोर्टेंट 45 क्वेश्चनों के बारे में। वीडियो को अंतिम समय तक ध्यानपूर्वक देखें और अंत में आपसे एक जीके का क्वेश्चन भी पूछा जाएगा, जिसका जवाब भी आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स में देना होगा। वीडियो स्टार्ट करें इससे पहले आपसे निवेदन रहेगा कि आपने अभी तक YouTube channel GK help with JRB को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें और पास में जो बेल आइकन है इसे भी प्रेस कर दें ताकि जब भी हम न्यू वीडियो अपलोड करें तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। आप सभी को पता है दोस्तों, राजस्थान सामान्य ज्ञान के अभी तक मॉडल पेपर सताईस अपलोड किए जा चुके हैं और ये अट्ठाईसवां मॉडल पेपर है। और अगर आप राजस्थान पुलिस की तैयारी करें तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अपने मित्रों के साथ ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक भी जरूर करें। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है कि राठी प्रजाति कौन सी दो गायों की संकर प्रजाति है। बहुत ही important question है। राठी प्रजाति कौन सी दो गायों की संकर प्रजाति है, तो आपको याद रखना है इसका बी ऑप्शन राइट है, सिंधी व साहिवाल, इन दो गायों की संकर प्रजाति है राठी प्रजाति, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। दोस्तों, राठी गाय को कहते हैं राजस्थान की कामधेनु। ये एग्जाम में पूछा जाता है कि राजस्थान की कामधेनु किसे कहते हैं। गायों में बात करें तो राठी गाय को कहते हैं, नदियों में बात करें तो चंबल नदी को कहते हैं। और दोस्तों, ये गायों में सर्वश्रेष्ठ नस्ल मानी जाती है और राठी गाय के लिए नोहर हनुमानगढ़ में गोवत्स परिपालन केंद्र बीकानेर कृषि विश्वविद्यालय द्वारा स्थापित किया गया है। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है, आपको याद रखनी है। चलिए दोस्तों, अगला क्वेश्चन है कि राजस्थान व किस राज्य की सीमा पर भवानी मंडी रेलवे स्टेशन स्थित है। भवानी मंडी रेलवे स्टेशन दोस्तों ये राजस्थान और मध्य प्रदेश राज्य की सीमा पर स्थित है, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। important question है। और दोस्तों, कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा जो 2019 में एग्जाम हुए थे उसमें यह क्वेश्चन पूछा गया था। और आपको दोस्तों Rajasthan gk से संबंधित नोट्स चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया गया, उसे जरूर ज्वाइन करें। वहां पर आपको Rajasthan gk से संबंधित प्रत्येक प्रकार के नोट्स मिलेंगे, तो उसे जरूर ज्वाइन करें। चलिए दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजस्थान के अंतःप्रवाह अपवाह तंत्र में कौन सी नदी सम्मिलित नहीं है। दोस्तों, जो अपवाह तंत्र है ये तीन प्रकार का है। एक तो आंतरिक अपवाह तंत्र, दूसरा है अरब सागर में जाने वाली नदियां, तीसरा है बंगाल की खाड़ी में जाने वाली नदियां। आपको यहाँ पर बताना है कि अंतःप्रवाह अपवाह तंत्र में कौन सी नदी सम्मिलित नहीं है। तो दोस्तों, कांकरी नदी, साबी नदी, रूपारेल नदी ये तो अंतःप्रवाह अपवाह तंत्र में सम्मिलित है, लेकिन पश्चिमी बनास नदी ये नहीं है इसमें सम्मिलित, यानी कि इसका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। दोस्तों, पश्चिमी बनास नदी है ये अरब सागर में जाती है, ये आपको ध्यान रखना है। इसका उद्गम होता है नया सानबारा गांव सिरोही से कहां से होता है? नया सानबारा गांव सिरोही से। और आबू नगर पश्चिमी बनास नदी के किनारे स्थित है, ये भी आपको याद रखना है। और गुजरात का जो डीसा शहर है दोस्तों, ये भी पश्चिमी बनास नदी के किनारे स्थित है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि भीमलत कुंड, रामकुंड, चित्रांग मोरी तालाब किस दुर्ग के प्रमुख जल स्रोत है? दोस्तों भीमलत कुंड, रामकुंड, चित्रांग मोरी तालाब चित्तौड़ दुर्ग के प्रमुख जल स्रोत है, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, चित्तौड़ दुर्ग के उत्तर दिशा में स्थित खिड़की को किस नाम से जाना जाता है? दोस्तों जो चित्तौड़गढ़ दुर्ग है इसकी उत्तर दिशा में एक खिड़की है, उसे जाना जाता है लाखोटा की बारी के नाम से, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। चलिए दोस्तों छठा क्वेश्चन है कि चित्तौड़ दुर्ग में लघु दुर्ग के रूप में नौकोटा मकान या नवलखा भंडार बना हुआ है, इसका निर्माण किसने करवाया था? important question है बहुत ही। चित्तौड़गढ़ दुर्ग में लघु दुर्ग के रूप में नौकोटा मकान या नवलखा भंडार बना हुआ है, इसका निर्माण करवाया था राणा बनवीर ने, राणा बनवीर ने, यानी कि इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। नवलखा भंडार के बारे में बहुत बार एग्जाम में पूछा गया, तो आपको याद रखना है इसका निर्माण राणा बनवीर ने करवाया था। कहां पर? चित्तौड़गढ़ दुर्ग में। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो इसे लाइक जरूर करें और अपने मित्रों के साथ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित जिलों में से किस जिले में अधिकतम वर्षा होती है? अधिकतम वर्षा कौन से जिले में होती है? तो दोस्तों अधिकतम वर्षा इन जिलों में होती है अजमेर में, यानी कि इसका बी ऑप्शन राइट है। इन ऑप्शन के आधार पर ये आपको बताना है दोस्तों, ये भी क्वेश्चन 2019 के जो अधीनस्थ बोर्ड के एग्जाम हुए थे वहां पर पूछा गया था। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उदयपुर राज्य का पुरातन नाम था, उदयपुर राज्य का पुरातन नाम क्या था? तो दोस्तों इसका सी ऑप्शन राइट हो जाए, सीवी, उदयपुर राज्य का पुराना नाम था। जंगल देश दोस्तों बीकानेर के आसपास के क्षेत्र को कहते थे। इसी जंगल देश की राजधानी हुआ करती थी अहिछत्रपुर, जिसका वर्तमान में नाम क्या है? नागौर। अही का अर्थ होता है दोस्तों नाग, और नागौर नाग से इसी नागौर का पर्यायवाची शब्द है दोस्तों अही, ये आपको ध्यान रखना, नाग का पर्यायवाची होता है अही, इसी से नागौर बना है। योधे दोस्तों ये गंगानगर और हनुमानगढ़ के आसपास का क्षेत्र है। कुरुदेश दोस्तों, कुरुदेश दोस्तों अलवर का उत्तरी भाग है, ये कुरुदेश के नाम से जाना जाता था। राजस्थान में बात करें तो ये आपको पता रहना चाहिए। तो दोस्तों इसका सी ऑप्शन राइट है, उदयपुर का पुराना नाम सीवी था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित संगीत ग्रंथों में से कौन से ग्रंथ राणा कुंभा से संबंधित है? तो दोस्तों राणा कुंभा से संबंधित है संगीत राज, संगीत मीमांसा, सुधा प्रबंध, यानी कि इसका ए ऑप्शन राइट है। एक, दो और तीन ये जो ग्रंथ है राणा कुंभा से संबंधित है, तो इसका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। और दोस्तों ये जो मोस्ट इंपोर्टेंट 45 क्वेश्चन है, इन 45 क्वेश्चन में से आपके कुल कितने क्वेश्चन राइट होते हैं यह कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं, क्योंकि यहाँ पर आपका मूल्यांकन भी हो जाएगा और Rajasthan gk से संबंधित आपकी कैसी तैयारी है यह भी आपको पता चल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाड़मेर के तिलवाड़ा में लूणी नदी से कौन सी नदी मिलती है? तो दोस्तों बाड़मेर के तिलवाड़ा में लूणी नदी से मिलती है सुकड़ी नदी, यानी कि इसका सी ऑप्शन राइट है। important question है और आपको ये ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, खारी नदी का उद्गम राजस्थान जिले के उत्तर में स्थित किस गांव की पहाड़ियों से होता है? तो दोस्तों बिजराल गांव जो कि राजसमंद में स्थित है, यहां से खारी नदी का उद्गम होता है। आपको ध्यान रखना है, बिजराल गांव राजसमंद से खारी नदी का उद्गम होता है। और ये दोस्तों देवली टोंक नामक स्थान पर जाकर, कहां पर है? देवली टोंक नामक स्थान पर जाकर बनास नदी में मिल जाती है, ये आपको ध्यान रखना है। राजस्थान की सैनिक छावनी भी थी एक दोस्तों देवली नाम से, वो यही स्थान है, आपको ये ध्यान रखना है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि कोपेन वर्गीकरण के अनुसार जैसलमेर व बीकानेर के पश्चिमी भागों में निम्नलिखित में से किस प्रकार की जलवायु मिलती है? तो दोस्तों कोपेन वर्गीकरण के अनुसार जैसलमेर व बीकानेर के पश्चिमी भागों में बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू इस प्रकार की जलवायु मिलती है, यानी कि इसका बी ऑप्शन राइट है। बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया दोस्तों, कोपेन का वर्गीकरण, ट्रीवार्था और थार्नवेट, इन तीनों के वर्गीकरण से एग्जाम में क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं, तो ये तीनों वर्गीकरण आपको अच्छी तरह से आने चाहिए। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसका प्रयोग कब्ज ठीक करने में किया जाता है? कब्ज ठीक करने में दोस्तों किसका प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों अरंडी तेल का प्रयोग कब्ज ठीक करने में किया जाता है, यानी कि इसका ए ऑप्शन राइट है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि राजस्थान में तेंदू पत्तियों का उपयोग मुख्यतः किसके निर्माण के लिए होता है? तेंदू पत्तियों का उपयोग मुख्यतः किसके निर्माण के लिए होता है? तो दोस्तों बीड़ी निर्माण में तेंदू पत्तियों का उपयोग होता है, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि महाराणा कुंभा ने लगभग कितने दुर्गों का निर्माण करवाया था? तो दोस्तों महाराणा कुंभा ने लगभग बत्तीस दुर्गों का निर्माण करवाया था, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट है। राजस्थान स्थापत्य कला का जनक इसीलिए महाराणा कुंभा को कहा जाता है क्योंकि उन्होंने बत्तीस दुर्गों का निर्माण करवाया था। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किलों की दीवार पर हमला करने के लिए रेत आदि से बना ऊंचा चबूतरा क्या कहलाता है?
important question है, किलों की दीवार पर हमला करने के लिए रेत आदि से बना ऊंचा चबूतरा पासिव कहलाता है, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट है। आपको याद रखना है, किलों की दीवार पर हमला करने के लिए रेत आदि से बना ऊंचा चबूतरा पासिव कहलाता है। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो इसे लाइक जरूर करें और अपने मित्रों के साथ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि उन्हें भी फायदा मिल सके। अगला क्वेश्चन है कि इनमें से जलदुर्ग का उदाहरण है। जलदुर्ग का उदाहरण, तो दोस्तों इसका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा, भैंसरोडगढ़ दुर्ग है, ये जलदुर्ग का उदाहरण है, यानी कि ए ऑप्शन राइट है। गागरोन दुर्ग भी जलदुर्ग का उदाहरण है, ये भी आपको याद रखना है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भटनेर दुर्ग राजस्थान के किस जिले में स्थित है? भटनेर दुर्ग बताइए दोस्तों, भटनेर दुर्ग राजस्थान के कौन से जिले में स्थित है? तो याद रखना दोस्तों, भटनेर दुर्ग हनुमानगढ़ जिले में स्थित है, यानी कि इसका सी ऑप्शन राइट है। दोस्तों भटनेर दुर्ग दानवन श्रेणी के अंतर्गत है, दानवन श्रेणी के अंतर्गत आता है क्योंकि ये मरुस्थल में स्थित दुर्ग है। इसका हनुमानगढ़ नाम क्यों पड़ा दोस्तों? क्योंकि महाराजा सूरज सिंह जो कि बीकानेर के थे, इन्होंने मंगलवार के दिन इसे जीता था और मंगलवार दिन दोस्तों हनुमान जी के लिए बेस्ट होता है, इसीलिए हनुमानगढ़ भटनेर दुर्ग का नाम रखा गया। तो ये ध्यान रखना है, भटनेर दुर्ग हनुमानगढ़ जिले में स्थित है। भाटी राजा भूपत ने तीसरी शताब्दी के अंत में इस दुर्ग का निर्माण करवाया था। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि धर्मत का युद्ध कब लड़ा गया? धर्मत का युद्ध important question है दोस्तों, धर्मत का युद्ध। तो दोस्तों ये युद्ध हुआ था 16 अप्रैल सोलह को, यानी कि इसका ए ऑप्शन राइट है। मुगल सम्राट शाहजहां के चारों पुत्रों के मध्य उत्तराधिकार को लेकर यह युद्ध हुआ था। आप दोस्तों हमें क्यों युद्ध करना है? क्योंकि हमारे दो, दोस्तों जो मारवाड़ के शासक थे जसवंत सिंह प्रथम, उन्होंने राजपूत शाही सेना भेजी थी दारा शिकोह की तरफ से, इसलिए हमें यह युद्ध याद करना है। धर्मत का युद्ध 16 अप्रैल सोलह ईस्वी में हुआ था। और दोस्तों ये धर्मत जो स्थान है ये कहाँ पर है? उज्जैन मध्य प्रदेश में। ये याद रखना, धर्मत जो स्थान है उज्जैन मध्य प्रदेश में स्थित है। चलिए दोस्तों बीसवां क्वेश्चन है कि दोराई का युद्ध कब लड़ा गया? दोराई का युद्ध कब लड़ा गया? तो दोस्तों दोराई का युद्ध हुआ था सोलह सौ उनहत्तर ईस्वी में, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। यह युद्ध दोस्तों दारा शिकोह और औरंगजेब के मध्य हुआ था, यह भी आपको ध्यान रखना है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि महाराजा जसवंत सिंह प्रथम की मृत्यु कहाँ हुई थी? ये याद रखना दोस्तों, बहुत ही important question है। महाराजा जसवंत सिंह की मृत्यु हुई थी जामरूद में, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट है। अभी दोस्तों आपको याद रखना है ये जामरूद जो स्थान है ये कहां पर स्थित है? अफगानिस्तान में स्थित है। और महाराजा जसवंत सिंह की मृत्यु कब हुई ये याद रखना दोस्तों, 28 नवंबर 28 नवंबर 1678 ईस्वी को महाराजा जसवंत सिंह की मृत्यु जामरुद नामक स्थान जो कि अफगानिस्तान में है वहां पर हुई थी। दोस्तों जब जसवंत सिंह की मृत्यु होती है तो औरंगजेब ने एक कथन कहा था, यह कथन एग्जाम में पूछा गया है। वो कथन क्या था कि आज कुफर, कुफर यानी कि धर्म विरोधी का दरवाजा टूट गया है। ये कथन औरंगजेब ने जसवंत सिंह प्रथम की मृत्यु पर कहा था कि आज कुफर का दरवाजा टूट गया। चलिए दोस्तों बाईसवां क्वेश्चन है कि महाराजा जसवंत सिंह प्रथम की मृत्यु के बाद औरंगजेब ने किसे जोधपुर का राजा घोषित किया? बताइए दोस्तों, बहुत ही important question है। महाराजा जसवंत सिंह प्रथम की मृत्यु अभी मैंने आपको बताया 28 नवंबर 1678 जामरुद अफगानिस्तान में हुई। तो दोस्तों उसके पश्चात औरंगजेब ने जोधपुर का राजा घोषित किया था इंद्र सिंह को, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, रणथंभौर दुर्ग पर अलाउद्दीन खिलजी ने कब आक्रमण किया था? तो दोस्तों रणथंभौर दुर्ग पर अलाउद्दीन खिलजी ने आक्रमण किया था 1301 ईस्वी में, यानी कि इसका ए ऑप्शन राइट है। important question आपको याद रखना है। प्रथम साका भी दोस्तों 1301 ईस्वी को इसी समय हुआ था जब अलाउद्दीन खिलजी आक्रमण करते, उसी समय 1301 ईस्वी में राजस्थान का प्रथम साका होता है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राज्य का सबसे प्राचीनतम दुर्ग कौन सा है? दोस्तों इन ऑप्शन के आधार पर आपको बताना है कि राज्य का सबसे प्राचीनतम दुर्ग कौन सा है। तो इसका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा, राज्य का सबसे प्राचीनतम दुर्ग है चित्तौड़गढ़ दुर्ग, यानी कि सी ऑप्शन राइट है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस मुगल बादशाह ने, यानी किन मुगल बादशाहों ने जोधपुर को खालसा घोषित किया था? तो दोस्तों अकबर और औरंगजेब ने जोधपुर को खालसा घोषित किया था, यानी कि इसका सी ऑप्शन राइट है। ये क्वेश्चन दोस्तों बहुत बार एग्जाम में पूछा गया, आपको याद रखना है। अकबर और औरंगजेब ने जोधपुर को खालसा घोषित किया था। चलिए दोस्तों छब्बीसवां क्वेश्चन है, मारवाड़ का राष्ट्रीय गान या राष्ट्रीय गीत कौन सा था? बताइए दोस्तों, मारवाड़ का राष्ट्रीय गान या राष्ट्रीय गीत कौन सा था? तो दोस्तों इसका बी ऑप्शन यहां पर राइट हो जाएगा, धुंसो या धुंसा। ये मारवाड़ का राष्ट्रीय गान या राष्ट्रीय गीत था। दोस्तों इस गीत में अजित सिंह की दया माता गोरा दया का वर्णन है, ये ध्यान रखना। ये मारवाड़ का राष्ट्रीय गान या राष्ट्रीय गीत कहलाता है। घूमर दोस्तों राजस्थान का राज्य नृत्य है, ये भी आपको याद रखना है। जनगणमन ये दोस्तों भारत का राष्ट्रीय गान है और वंदे मातरम ये भारत का राष्ट्रीय गीत है, बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा लिखा गया है और राष्ट्रीय गान दोस्तों रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा लिखा गया है, ये भी आपको ध्यान रखना है।
चलिए दोस्तों सताईसवां क्वेश्चन है कि राजस्थान के इतिहास में पन्ना देह के बाद स्वामी भक्ति के लिए कौन प्रसिद्ध है? पन्ना देह के बाद स्वामी भक्ति के लिए प्रसिद्ध है दोस्तों वीर दुर्गादास राठौड़, यानी कि इसका ए ऑप्शन राइट है। important question है और आपको याद रखना है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि महाराजा अजीत सिंह को राजेश्वर की उपाधि किसने दी थी? महाराजा अजीत सिंह को राजेश्वर की उपाधि किसने दी थी? तो दोस्तों ये उपाधि दी थी फर्रुखसियर ने, यानी कि इसका A option C option right है। फर्रुखसियर ने महाराजा अजीत सिंह को राजेश्वर की उपाधि दी थी। चलिए दोस्तों उनतीसवां क्वेश्चन है कि राजस्थान का सबसे बड़ा लिविंग फोर्ट है। तो दोस्तों राजस्थान का सबसे बड़ा लिविंग फोर्ट है चित्तौड़गढ़ दुर्ग, यानी कि इसका बी ऑप्शन राइट है। और अगर बात करें दूसरा सबसे बड़ा कौन सा है? जैसलमेर। चित्तौड़गढ़ के बाद जैसलमेर राजस्थान का सबसे बड़ा लिविंग फोर्ट है। चलिए दोस्तों तीसवां क्वेश्चन है कि इनमें से कौन सा दुर्ग है जहां पर खेती भी की जाती है? तो दोस्तों चित्तौड़गढ़ दुर्ग है, यहाँ पर खेती भी की जाती है, यानी कि इसका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। और आपको ये वीडियो पसंद आता है दोस्तों इसे लाइक जरूर करें और अपने मित्रों के साथ ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अजितोदय ग्रंथ की रचना किसने की थी? बहुत ही important question है दोस्तों, अजितोदय ग्रंथ की रचना किसने की थी? तो इस ग्रंथ की रचना की थी जगजीवन भट्ट ने, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। ये याद रखना, अजितोदय ग्रंथ की रचना जगजीवन भट्ट ने की थी। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि खेजड़ली हत्याकांड किस राजा के समय हुआ? खेजड़ली हत्याकांड किस राजा के समय हुआ था? तो दोस्तों ये अभय सिंह के समय हुआ था, यानी कि इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, जोधपुर में वैष्णव संप्रदाय से संबंधित मंदिरों का निर्माण किसने करवाया? वैष्णव संप्रदाय से संबंधित मंदिरों का निर्माण दोस्तों जोधपुर में किसने करवाया था? विजय सिंह ने करवाया था, यानी कि इसका बी ऑप्शन राइट है। ये ध्यान रखना, वैष्णव संप्रदाय से संबंधित मंदिरों का निर्माण जोधपुर में विजय सिंह ने करवाया था। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि गुलाब राय कौन थी? गुलाब राय, तो दोस्तों गुलाब राय विजय सिंह की पासवान थी, यानी कि इसका ए ऑप्शन राइट है, विजय सिंह की पासवान। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मारवाड़ के किस राजा को जहांगीर का नमूना कहा जाता है? जहांगीर का नमूना कहते हैं। ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, एग्जाम में ये पूछा गया है, आपको याद रखना है। मारवाड़ के किस राजा को जहांगीर का नमूना कहा जाता है? तो इसका सी ऑप्शन राइट हो जाए, विजय सिंह को जहांगीर का नमूना कहते हैं। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि चित्तौड़गढ़ दुर्ग के प्रथम दरवाजे का नाम क्या है? चित्तौड़गढ़ दुर्ग के प्रथम दरवाजे का क्या नाम है? तो दोस्तों इसका ए ऑप्शन राइट हो जाए, पांडुपोल चित्तौड़गढ़ दुर्ग का प्रथम दरवाजा है।
चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजस्थान में भाट जाति के मुख्य कार्य है। भाट जाति का मुख्य कार्य बताना है दोस्तों, और ये एग्जाम में बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है और आपको याद रखना है। भाट जाति का जो मुख्य कार्य वो है विभिन्न परिवारों की वंशावली का अभिलेख है रखना, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। ये याद रखना दोस्तों, भाट जाति का मुख्य कार्य है विभिन्न परिवारों की वंशावली का अभिलेख है रखना। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पुत्री की विदाई पर गाया जाने वाला गीत है। पुत्री की विदाई पर गाया जाने वाला गीत है, तो दोस्तों इसका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। आंबो जो गीत है दोस्तों ये पुत्री की विदाई पर गाया जाता है। साथ में याद रखें दोस्तों ओली दोस्तों किसी की याद में गाया जाता है। अजमो दोस्तों गर्भावस्था के आठवें महीने में यह गीत गाया जाता है। इडूनी दोस्तों जब स्त्रियां पानी भरने जाती है उस समय यह गीत गाती है। तो आपको याद रखना है पुत्री की विदाई पर गाया जाने वाला गीत कौन सा है? आंबो। एग्जाम में यह क्वेश्चन पूछा गया तो आपको ये ध्यान रखना है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कच्ची घोड़ी नृत्य करते समय कौन सा गीत गाया जाता है? तो दोस्तों कच्ची घोड़ी नृत्य करते समय लश्करिया गीत गाया जाता है, यानी कि इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। दोस्तों कच्ची घोड़ी नृत्य शेखावाटी का प्रसिद्ध है, ये आपको याद रखना है। और दोस्तों इसके साथ और भी गीत गाए जाते हैं, प्रसिद्ध जो भी गीत है वो मैं आपको बता देता हूँ। बींद गीत, रसाला गीत, रमगरिया गीत और ये लश्करिया, ये गीत कच्ची घोड़ी नृत्य करते समय गाए जाते हैं। चलिए दोस्तों चालीसवां क्वेश्चन है कि नायक द्वारा नायिका को बुलाने के लिए कौन सा गीत गाया जाता है? नायक के द्वारा नायिका को बुलाने के लिए लावणी गीत गाया जाता है, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। लावणी का अर्थ दोस्तों बुलाने से होता है और ये नायक द्वारा नायिका को बुलाने के लिए गाया जाता है। मोरध्वज, उस्मन, भर्तरी ये राजस्थान की प्रसिद्ध लावणी है, ये भी आपको ध्यान रखना है। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है कि विवाह के अवसर पर कुमार के घर पर कौन सा नृत्य किया जाता है? तो याद रखना दोस्तों विवाह के अवसर पर कुमार के घर पर चाक नृत्य किया जाता है, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ढोल नृत्य में ढोल किस शैली में बजाया जाता है? आप सभी को पता है दोस्तों ढोल नृत्य कहाँ का प्रसिद्ध है? जालोर का क्षेत्रीय नृत्य दोस्तों, और ये जालोर का फेमस है ढोल नृत्य। और दोस्तों ढोल किस शैली में बजाया जाता है? थाकना शैली में, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस लोक देवता को सिद्ध पुरुष, चमत्कारी पुरुष, शकुन शास्त्र के ज्ञाता, योगी सन्यासी, वचन सिद्ध, वीर योद्धा आदि उपनाम से जाना जाता है? बहुत ही important question है दोस्तों, आपके यहाँ पर पांच से छह फैक्ट तैयार हो जाएंगे। तो दोस्तों सिद्ध पुरुष, चमत्कारी पुरुष, शकुन शास्त्र के ज्ञाता, ये बहुत बार पूछा गया कि शकुन शास्त्र के ज्ञाता किस लोक देवता को माना जाता है। योगी सन्यासी, वचन सिद्ध, वीर योद्धा आदि उपनाम से जाना जाता है दोस्तों हड़बू जी को, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। important question है और एग्जाम में यहां से पूछा जाता है क्वेश्चन। चलिए दोस्तों आज का अंतिम क्वेश्चन है कि हड़बू जी का जन्म किस स्थान पर हुआ था? राजस्थान के पंचपीरों में शामिल है दोस्तों हड़बू जी, और इनका जन्म हुआ था दोस्तों बुंडेल नागौर में, यानी कि इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट है दोस्तों और ये एग्जाम में पूछा गया है। पाबू जी का जन्म दोस्तों कोलूमंड फलोदी में हुआ था, ये भी आपको याद रखना है। और उंडू काश्मीर बाड़मेर में दोस्तों बाबा रामदेव जी का जन्म हुआ था। ददरेवा चूरू में दोस्तों गोगा जी का जन्म हुआ था। ये चारों फैक्ट दोस्तों बहुत बार एग्जाम में पूछे गए हैं, तो आपको याद रखना है, क्योंकि मैंने इस तरह ये जचाए हैं ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा फैक्ट याद करवाई जा सके, तो ये ध्यान रखें। चलिए दोस्तों अब बात करते हैं लास्ट वीडियो में जो आपसे क्वेश्चन पूछा गया था उसके बारे में। लास्ट वीडियो में क्वेश्चन पूछा गया था कि सूकर नीति में दुर्गों के कुल कितने प्रकार बताए गए हैं? तो दोस्तों दुर्गों के नौ प्रकार बताए गए, यानी कि इसका सी ऑप्शन राइट था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इस क्वेश्चन का जवाब राइट दिया। आपको भी कहता हूं दोस्तों क्वेश्चन का जवाब अगर आपको आता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखा करो, जो चीज़ आप लिख देते हो वो सदा भर के लिए आपको याद हो जाती है। तो चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे के बारे में। आज का क्वेश्चन है कि मेहाजी मांगलिया के घोड़े का क्या नाम है? मेहाजी मांगलिया के घोड़े का नाम बताना है दोस्तों। ऑप्शन है चेतक, गोगा बप्पा, लीलन, किरड काबरा। इसका जवाब दोस्तों वीडियो के कमेंट बॉक्स में देना है और आपको ये वीडियो कैसा लगा यह भी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और पुनः मैं आपको बता देता हूं, इस यूट्यूब चैनल पर डेली राजस्थान पुलिस से संबंधित मॉडल पेपर अपलोड किए जाते हैं। अगर आपने अभी तक इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें और पास में जो बेल आइकन है इसे भी प्रेस कर दे ताकि जब भी हम न्यू वीडियो अपलोड करें तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय भारत।